दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sourabh Talks में स्वागत है। आज की इस वीडियो में बात करेंगे झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने क्लास ट्वेल्थ में जो भी छात्र छात्रा सेशन 2020-21 के उनका जो Syllabus है वो रिड्यूस कर दिया है। आपका Syllabus अब 60% हो गया है, तो अब आपको न्यू Syllabus से क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो पूरा video को लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर video पसंद आए तो video को like कर दीजिएगा, चैनल पर न्यू आए तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। और एक जरूरी बात, video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको telegram group का लिंक मिलेगा, तो अगर आप चाहें तो उस ग्रुप में जुड़ जाइए। इसके बाद किसी भी प्रकार का नोटिस आता है JAC से तो सबसे पहले आपको हमारे telegram group में मिल जाएगा। अगर आपको Commerce का Syllabus चाहिए तो वो भी आपको telegram group में अपलोड कर दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग video को शुरू करते हैं। तो देखिए, ये है आपका Syllabus Commerce के छात्रों का क्लास ट्वेल्थ का बिजनेस स्टडीज़ जो आपका पेपर है। ठीक है, पहले बता दूं कि आपको ये पीडीएफ में पेज नंबर 46 से आपका स्टार्ट होगा, तो अगर आप पीडीएफ में अगर खोजने में आपको दिक्कत हो तो पेज नंबर 46 याद रखिएगा, आपका खुल जाएगा। ठीक है, जिसमें आपको तीन कॉलम दिए गए, जिसमें पार्ट का नाम दिया हुआ है। सेकंड जो कॉलम है उसमें सीमित पाठ्यक्रम हेतु चयनित पाठ एवं उस विषय का नाम। ठीक है, आपके जो आपका जो Syllabus उसमें से कौन सा पार्ट को Syllabus किया पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है, ये सेकंड कॉलम का। ठीक है, और थर्ड कॉलम में यदि किसी चयनित पार्ट के किसी उपखंड को चयनित नहीं किया गया तो उसके यानी आपका कौन सा टॉपिक सिलेक्ट नहीं किया गया उस टॉपिक से, तो आपको इस थर्ड रो में मिल जाएगा। ठीक है, पार्ट ए में आपका principle and function of management है, जिसमें यूनिट वन में आपका nature and significance of management है। ठीक है, पहला जो आपका पार्ट है उसमें नाम है management concept, objectives and importance. ठीक है, उसके बाद आपको देखिए कौन से टॉपिक इसमें पढ़ने हैं, understand the concept of management, explain the meaning of effectiveness and efficiency, discuss the objective of management, describe the importance of management. ठीक है, अगला जो टॉपिक है उसमें management as science art and profession है। फिर उसमें टॉपिक कौन सा पढ़ना है, examine the nature of management as a science art and profession. फिर अगला जो टॉपिक है आपका थर्ड नंबर वो लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट है, जिसमें टॉपिक पढ़ना है आपको understand the role of top middle and low levels of management. ठीक है, फोर्थ नंबर जो आपका टॉपिक है management functions, planning, organising, staffing, directing and controlling है। उसमें आपको देखिए कौन सा टॉपिक पढ़ना है, explain the functions of management पढ़ना है। पांचवा जो टॉपिक है उसमें आपको कोऑर्डिनेशन कॉन्सेप्ट एंड इंपॉर्टेंस है, उसमें देखिए आपको दो टॉपिक पढ़ने हैं, discuss the concept of characteristics of coordination, explain the importance of coordination. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर आपका सेकंड जो यूनिट है उसमें आपको प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट पढ़ना है। आप यहाँ से देख लीजिएगा कि आपको कौन सा पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है। मैं आपको हर एक का तो समझा नहीं सकता क्योंकि इससे video जो बहुत लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो आपको आपको सुनने में बहुत दिक्कत आने वाली है। ठीक है, तो उससे अच्छा क्या करिए, आप Syllabus देख लीजिए कि कौन सा Syllabus आ रहा है कौन सा नहीं। ठीक है, मैं आपको टॉपिक का नाम बता देता हूँ कि यूनिट थ्री जो आपका बिजनेस इन्वायरमेंट आपका टॉपिक है। ठीक है, जो थर्ड साइड में दिया हुआ है थर्ड कॉलम में वो आपको नहीं पढ़ना, याद रखिए। इन यूनिट फोर जो आपका है वो प्लानिंग पेपर है। ठीक है, यूनिट फाइव आपका ऑर्गेनाइजेशन है। ठीक है, उसके बाद देख पा रहे यूनिट सिक्स आपका स्टाफिंग पे स्टाफिंग आपका ये है टॉपिक है। यूनिट सेवन आपका डायरेक्टिंग है। ठीक है, यूनिट एक आपका कंट्रोलिंग है। फिर पार्ट बी में आपका business finance and marketing, unit nine financial management. ठीक है, इसमें भी तीन टॉपिक है और जो तीसरा टॉपिक है वो आपको नहीं पढ़ना, याद रखिए ये बात। ठीक है, जो थर्ड कॉलम वाला देखिए। फिर यूनिट टेन है आपका फाइनेंशियल मार्केट है। ठीक है, उसके बाद देखिए आप नीचे जाइए तो यूनिट इलेवन में मिलेगा आपको मार्केटिंग मिलेगा, ठीक है, इसमें इतना सारा टॉपिक है। यूनिट ट्वेल्व में आपको है आपका कंज्यूमर प्रोटेक्शन है, ठीक है, कौन सा एक्ट पढ़ने कौन सा नहीं पढ़ने, जिसमें थर्ड कॉलम वाला याद रखिए आपको नहीं पढ़ना, ठीक है। अगला जो पेपर है वो अकाउंटेंसी का है, ठीक है, इसमें भी देखिए यहाँ लिखा हुआ कि पार्ट का नाम है, यानी फर्स्ट रो में आपका चैप्टर नाम है। अब सीमित पाठ्यक्रम में टू चयनित पाठ का नाम हाँ या नहीं, ठीक है, आपको कौन सा पार्ट पढ़ना है कौन सा नहीं। यदि किसी चयनित पाठ के किसी उपकरण के चयनित नहीं किया गया तो उस उपकरण का यानी उस चैप्टर से कौन सा टॉपिक सिलेक्ट नहीं किया गया तो वो आपको यह नाम दिया हुआ है। चैप्टर वन है अकाउंटिंग और नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। फिर अगला है अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप ही। फिर चैप्टर नंबर टू है अकाउंटिंग फॉर पार्टनरशिप फंडामेंटल्स है। चैप्टर नंबर जो थ्री आपका गुडविल नेचर एंड वैल्यूएशन है। फिर आपका यूनिट थ्री यहाँ से शुरू हो जाता है जिसमें रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप है। चैप्टर नंबर फोर आपका change in profit and loss sharing ratio among the existing partners है। इसमें देखिए यहाँ पर थर्ड रो में जो कॉलम किया गया treatment of goodwill and distributed profit, आपको ये नहीं पढ़ना है, ठीक है। उसके देखिए चैप्टर नंबर जो फाइव है वो है आपका एडमिशन ऑफ अ पार्टनर है। चैप्टर नंबर सिक्स जो है retirement and death of a partner है। चैप्टर नंबर यूनिट फोर में आपका chapter number seven company account issue of share है। चैप्टर नंबर एट जो है आपका forfeiture and re issue of share है। चैप्टर नंबर जो नाइन है वो आपका इशू ऑफ डिबेंचर्स है, ठीक है। पार्ट बी में आपका यूनिट फाइव में देखिए chapter number T redemption of debentures है, ठीक है। इस तरह देखिए चैप्टर नंबर इलेवन है फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस है। चैप्टर नंबर ट्वेल्व है फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस का कुछ टॉपिक दिया हुआ, देखिए आप पढ़ना है कौन सा टॉपिक नहीं पढ़ना है। चैप्टर थ्री आपका रेशियो एनालिसिस है। यूनिट जो सिक्स है आपका वो है cash flow statement as per A S three. Chapter number four है कैश फ्लो स्टेटमेंट, ठीक है। आपको जो थर्ड कॉलम में दिया वो आपको टॉपिक नहीं पढ़ना है, याद रखिएगा। फिर आपका देख पा रहे हैं बिजनेस मैथमेटिक्स में आपको कौन सा टॉपिक पढ़ना है कौन सा नहीं पढ़ना है, जिसमें चैप्टर वन आपको एपी पढ़ना है, एपी पूरा पढ़ना है। Chapter two geometric progression geometric progression पढ़ना है। इंसर्ट है जीएम बिटवीन, आपको ज्योमेट्रिक मीन नहीं पढ़ना है, बिटवीन गिवन क्वांटिटी नहीं पढ़ना है। चैप्टर नंबर फाइव है जो परमुटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ना है पूरा टॉपिक। चैप्टर नंबर सिक्स जो आपका डिटर्मिनेंट्स है वो आपको पूरा पढ़ना है, लेकिन use of determinants in solving linear equation Cramer's rule ये आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। चैप्टर नंबर सेवन मैट्रिक्स आपको पूरा पढ़ना है। चैप्टर नंबर एट जो सेट थ्योरी आपका पढ़ना है, लेकिन वेन डायग्राम को छोड़ देना, ठीक है। चैप्टर नाइन आपका डिफरेंसेस पढ़ना है। स्टैटिक्स जो आपका आपका जो सब्जेक्ट है, ठीक है, उसमें आपको measure of central tendency arithmetic mean पढ़ना है। चैप्टर वन मीडियन है, मोड है। फिर आपका चैप्टर फोर है ज्योमेट्रिक मीन है। चैप्टर नंबर सिक्स जो आपका एनालिसिस ऑफ टाइम सीरीज है। चैप्टर नंबर सेवन जो आपका इंटरपोलेशन इंटरपोलेशन है, ठीक है आपका। फिर आपका है विषय जो उद्यमिता यानी बिजनेस वाला जो चैप्टर है आपका, ठीक है। यूनिट वन में आपका entrepreneurial opportunities and enterprise creation है, ठीक है। इसमें आपको sensing identification of the entrepreneurial opportunities पढ़ना है, मार्केट असेसमेंट पढ़ना है, आइडेंटिफिकेशन ऑफ एंटरप्रेन्योरियल अपॉर्चुनिटीज पढ़ना है, ठीक है। फिर यूनिट टू में इंटरप्राइज प्लानिंग एंड सोर्सिंग में कुछ टॉपिक दिए हुए, बिजनेस प्लानिंग है, प्रिपरेशन ऑफ प्रोजेक्ट रिपोर्ट है, रिसोर्स आपका असेसमेंट है। यूनिट थ्री आपका जो इंटरप्राइज मैनेजमेंट उसमें बेसिक मैनेजमेंट फंक्शन है, मार्केटिंग मैनेजमेंट है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, डिटर्मिनेशन ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। ये रहा आपका सिलेबस कॉमर्स के छात्रों का, ठीक है। यहाँ पर आपका सिलेबस खत्म हो जाता है, तो इसमें से आपको अगर ये पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ जाइएगा, मैं आपको वहाँ अपलोड कर दूंगा। याद रखिए पेज नंबर 41 से शायद आपका स्टार्ट है सिलेबस, तो आप इस सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िएगा, क्योंकि आपका जो सिलेबस है वो 60% रिड्यूस कर दिया, यानी 40% अब आपको नहीं पढ़ना है। तो टॉपिक से पढ़िएगा तो आपके लिए भी बेहतर है, आपको सिलेक्टेड ही कुछ पढ़ना पड़ेगा। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।